नमस्ते आप सभी को, कैसे हैं आप सब? Welcome back to the channel the greener grass by Gunjan Tyagi. आज आपके साथ इतना फ़नी और मज़ेदार एक ऐसा folk magic आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि उसके रिज़ल्ट देखकर आप खुद भी सरप्राइज़ होने वाले हो। ये मैजिक मुझे मेरे एक फ्रेंड जो मैजिक करते हैं, आयरलैंड में रहते हैं, उन्होंने बताया था। folk magic क्या होता है? बेसिकली वो मैजिक जो एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल या एक कम्युनिटी करती है अपने कम्युनिटी का ही बेनिफिट करने के लिए। जनरली हम विचेस, हम विजार्ड्स folk magic से एकदम से इम्प्रेस नहीं होते, हम पहले उसकी सारी चीज़ स्टडी करते हैं तब हम उसे करते हैं। तो उसी चक्कर में कई बार जो इतने अच्छे मैजिक होते हैं हम उन्हें यूज़ करने में बहुत टाइम लगा देते हैं, बहुत डिले कर देते हैं, जैसा इस मैजिक के साथ हुआ था मेरे केस में। लेकिन आप लोग इस मैजिक को एकदम से यूज़ कर लेना, because बिल्कुल मैं आपको बता रही हूँ, सोचना ही मत, ये इतना शानदार मैजिक होने वाला है। इसको वीडियो को ना स्किप कर करके मत देखना, क्योंकि बीच में मैं कुछ एक दो ऐसे पॉइंट बता दूंगी जो इस मैजिक को ना रिजल्ट, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने में बहुत इफेक्टिव होने वाले हैं। तो हमारा मैजिक क्या है? हमारा मैजिक है कि हमें कुछ अमाउंट ऑफ मनी किसी को दे देना है, that's it. ये मैजिक है नहीं, ये मैजिक नहीं है। ये हमारा कौन सा प्रोसेस है? इस प्रोसेस को कहा जाता है टाइथिंग। टाइथिंग एक हमारा ना हिब्रू वर्ड है। हिब्रू वर्ड का मतलब होता है, इस वर्ड का मतलब है दसवां हिस्सा। मतलब कि आप जो भी चीज़ कमा रहे हो, अपनी मंथली जो भी इनकम है उसका वन टेंथ पार्ट आप चैरिटी देते हो या मंदिर में दान कर देते हो। This is what tithing is. लेकिन हम टाइथिंग की बात नहीं कर रहे। टाइथिंग जो है वो देता है, रिजल्ट देता है, पर कई लोगों को क्यों नहीं मिलता? इसलिए क्योंकि कई लोग उस चैरिटी को देते हुए ये सोचते हैं कि ये मेरे लिए ऑब्लिगेशन हो गया, मुझे उन पंडित जी ने कहा था तो मैं ऐसा कर रहा हूँ, या ऐसा मैंने पढ़ा इसलिए कर रहा हूँ। लेकिन आप उस चीज़ को एक ऑब्लिगेशन की तरह सोचने लगते हो, देखते हो और सोचते हो कि इस मनी से मैं कुछ और भी कर सकता था। तो उस केस में वो टाइथिंग हमें इतना बेनिफिट नहीं देता। यहाँ जो हमारा मैजिक होने वाला है वो बहुत फ़नी मैजिक होने वाला है, क्योंकि मैं उसे बहुत इंजॉय करती हूँ करते हुए। इस मैजिक में आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट, या तो आप सौ रुपये ले लो या आप दो सौ रुपये ले लो या पाँच सौ रुपये ले लो, कोई ऐसा अमाउंट चूज़ करना जिससे आपको देने में ये ना लगे कि मैं गरीब हो गया, वो पुअर वाली फीलिंग ना आए, ना वो गिल्टी वाली फीलिंग आए कि मैंने ज़्यादा दे दिया। सौ, दो सौ, पाँच सौ ले लेना, बहुत कम भी मत लेना, क्योंकि ऐसा ना हो कि जिसको वो अमाउंट मिले वो सोचे यार इसका मैं क्या करूं, ये तो मेरे कोई यूज़ का नहीं है। ठीक है, तो आप इनमें से कोई भी अमाउंट ले लेना और ये अमाउंट आपको चुपचाप बिना किसी को बताए, बिना कुछ सोचे समझे, बिना देखे जाने, बस अमाउंट कहीं छोड़ देना है, कहीं भी छोड़ सकते हो। अब देखो, जिसने मुझे ये मैजिक बताया था उनकी कंट्री आयरलैंड, जहाँ पे हार्डली कोई भी लोग दिखते हैं, तो उनके लिए बहुत ईजी है। वो क्या करते हैं कि वो इस अमाउंट को ले जाते हैं और कहीं पे भी पेड़ पे चिपका दिया या उन्होंने कहीं बेंच पे रख दिया। हमारी कंट्री में इट्स नॉट पॉसिबल, इतना ईजीली पॉसिबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम लोग ये हमारा, मान लो I am considering कि मैंने टू हंड्रेड रुपीज़ का नोट लिया, दो सौ रुपये का मैंने नोट लिया और उसके साथ मैंने एक स्टिकी नोट लगा दिया और उस पर लिखा कि ये मेरी साइड से आपके लिए मनी गिफ्ट है, इंजॉय इट, ठीक है। और फिर उसे मैं, अगर मैं कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हूँ तो वहाँ पे चुपचाप छोड़ दो, या कहीं पार्क में छोड़ दो, या कहीं आप मॉल में शॉपिंग करने गए हो वहाँ छोड़ दो, ऐसी कोई जगह छोड़ दो। अब इसमें कुछ कंडीशंस होती हैं। जब ये आप अमाउंट छोड़ रहे हो तो पहली चीज़, कोई आपको देखे ना इस अमाउंट को छोड़ते हुए। दूसरी चीज़, जब कोई पर्सन इस अमाउंट को उठाएगा तो आपको नहीं देखना है, बस आपने वो अमाउंट लिया, वहाँ छोड़ दिया इस नोट के साथ और आप चल दिए, अपना मूव ऑन कर दिए। आपको रुक कर ये नहीं देखना कि किसने पैसा उठाया, ठीक है। और जब आप ये मैजिक कर रहे हो तो किसी को नहीं बताना है कि मैं ये मैजिक कर रहा हूँ, कि मैं ये ऐसा अमाउंट छोड़ने वाला हूँ, ये भी आपको नहीं करना है। यहाँ पे ये मैजिक क्यों काम करता है? एक तो पहली चीज़ कि आपको बहुत मज़ा आ रहा है, आप इंजॉय कर रहे हो किसी को मनी देते हुए, ठीक है। ये एक हमारे अंदर क्यूरोसिटी डालता है कि मैंने दिया किसी को एज अ गिफ्ट और वो पर्सन भी इंजॉय करता है जिसे मिलता है, क्योंकि आपने नोट में लिख दिया कि भैया ये मेरा लॉस्ट अमाउंट नहीं है, ये मैं तुम्हें एज अ गिफ्ट दे रहा हूँ कि तुम इसे इंजॉय करो। तो ये उस पर्सन को रियलाइज़ करना इंपॉर्टेंट है कि ये आपका खोया हुआ अमाउंट नहीं है, ये आपने स्पेशली एज अ गिफ्ट दिया है so that you can enjoy it. तो ये ऐसे काम करता है। एक और चीज़, ये हमारा अमाउंट, ये हमारा मैजिक क्या कर देता है, ये हमारा मैजिक ये कर देगा कि हमारी जो नेगेटिविटी थी ना कि मैंने ज़्यादा ही किसी को दान दे दिया ऐसा कुछ, हम उस रिमोर्स वाली फीलिंग में, उस गिल्टी वाली फीलिंग में नहीं होते हैं, हम एक हैप्पीनेस वाली गिविंग मोड में होते हैं। और जब हम इस वाले मोड में होते हैं तो हम एक्सेप्टेंस के लिए भी रेडी होते हैं। तो ये हमारा इस तरह से भी हेल्प करता है। अब इस मैजिक को फिर से रिपीट करूँगी कि नोट लोगे ना तो आप जब छोड़ रहे हो अपने नोट को और उसके साथ जो स्टिकी आपने नोट लगाया है अपना उस अमाउंट को और स्टिकी नोट को जब छोड़ो तो आपको कोई ना देखे, जब उसे कोई उठाए तो भी आप उसे ना देखो किसने उठाया, बस छोड़ के चल देना। और किसी को अपने घर में या फ्रेंड्स को इस मैजिक के बारे में जब कर रहे हो तब मत बनाओ, बताओ, ठीक है। अब आ, ये जो मैजिक है हमारा जनरली ये ना तीन से दस दिन में रिज़ल्ट दे देता है। मान लो आपने अगर दो सौ छोड़े हैं तो ये आपको टेन टाइम्स या हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा उससे पैसे देगा। दो सौ के दो हज़ार या बीस हज़ार तक आपको मिल सकते हैं, ठीक है। और टाइम लिमिट तीन से दस दिन वाली है, सबको इसमें आराम से मिल जाता है। अगर आपको बाई चांस ऐसा लग रहा है कि मैं ज़्यादा अमाउंट रख रहा हूँ तो जो आपके लेवल का हो वो दो, लेकिन ऐसा भी मत करना पाँच दस रुपये रख दो, क्योंकि अगर वो किसी को नोट के साथ मिला भी ना तो भी वो पर्सन उसे सोचेगा कि नहीं चाहिए यार, ये इतना अमाउंट का क्या करूँ। कुछ ऐसा अमाउंट जो उस पर्सन उसे इंजॉय कर सके। अब वो उस पर्सन का मर्ज़ी है, वो उसमें चॉकलेट्स बाय कर रहा है, वो फ्लावर्स ख़रीद रहा है या वो कुछ भी खा पी रहा है, वो उसकी मर्ज़ी है, लेकिन वो इंजॉय कर रहा है। चाहे वो चैरिटी भी दे, बट ही इज़ इंजॉइंग और she is enjoying, जिसको भी वो अमाउंट मिला तो दैट इज़ देयर विश, वो वो जो कर रहे हैं करने दीजिए। लेकिन हमें अगेन ध्यान रखना है कौन उठाएगा हमें नहीं जानना है, ओके, ठीक है। तो ऐसी जगह रखना जो आपके घर से थोड़ा दूर हो, ये नहीं कोई लोकलाइट मिल के और वो आपको ही बताने लगे आके पता है आज मुझे वहाँ पे पैसे मिले थे, उस पर ये नोट था, ऐसा भी कुछ मत करना, ओके। तो ऐसी जगह रखो जहाँ पे आपको पता है जो भी उठाएगा वो मैं उसे नहीं जानता, ठीक है। तो ये है हमारा ये folk magic. और इस मैजिक में एक और चीज़ बोलूँगी कि जब आप उस अमाउंट को रख रहे हो, देखो ये मैं नहीं यूज़ करती बट बहुत से जो हमारा ग्रुप है उसमें फ्रेंड्स बोलते हैं कि ये भी करके देखा उन्होंने कि जब उन्होंने वो अमाउंट रखा तो उन्होंने बोल दिया कि थैंक यू यूनिवर्स कि इस गिफ्ट के बदले में आप मुझे ट्वेंटी थाउजेंड दे रहे हो या थर्टी थाउजेंड दे रहे हो, या जो आप बोलना चाहो वो भी कह सकते हो। लेकिन व्हाट आई बिलीव कि बेटर है हम यूनिवर्स को ना बताएं, लेट यूनिवर्स डिसाइड कि उन्हें इसके बदले में हमें कितने पैसे देने हैं, भले ही वो उससे कम हो, लेकिन हम एक लिमिट सेट नहीं करेंगे यूनिवर्स के लिए, बस हम छोड़ देंगे और फिर आप उसको वो वाला एक हैप्पीनेस वाले मोड में छोड़ दीजिए, भूल जाइए उसको। अब ये मैजिक आप चाहो तो आप डेली भी कर सकते हो, इफ़ यू विश. आप डेली अगर दो सौ दो सौ रुपये दे सकते हो, सौ सौ दे सकते हो, इट्स योर विश, आप डेली भी कर सकते हो। अगर आपको चाहिए कि आप वन मंथ में भी रिपीट कर सकते हो या एक साल में भी रिपीट कर सकते हो, इसकी कोई लिमिट ऑब्लिगेशन नहीं है, कितनी बार करना है, कितने दिन करना है, nothing, totally your choice, totally your call, ठीक है। ये आपने एक ऐसा मैजिक कर दिया कि जिसमें आपने खुद भी दूसरे को ना, जिसने भी वो पैसा उठाया आपने उसको मैजिक ये छोड़ दिया कि इंजॉय करो मनी को, क्योंकि जो रिसेंटफुल जब हम खर्च करते हैं या हम डोनेट करते हैं रिसेंटफुल होके, दुखी होके या सोच के, तब हमारा जो मनी है वो ड्राई अप होना शुरू हो जाता है, ओके। तो इस मैजिक को यूज़ करके देखो, फिर इसके रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर करो, इसी वीडियो में करो, दूसरी वीडियो में करो, लेकिन जब शेयर करोगे ना, जब देखोगे कि मनी मिल रहा है तो उसके लिए ज़रूर ग्रेटफुल होना कि ये आपको उस मैजिक की वजह से मिला है। इससे क्या होगा ना कि मैजिक नेक्स्ट टाइम भी आपके लिए रेडी होगा, क्योंकि आपने मैजिक को क्रेडिट दे दिया। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe and जय सिया राम।